मेरे पुख्ता जानकारी है, उनके कमरे में टीवी है, सारी इंग्लिश चैनल है, एक भी उड़िया चैनल नहीं है। मैं नवीन बाबू जी को जानता हूं, मैं 2001 से नवीन बाबू को निकट से जानता हूं। नवीन बाबू शाम को 7 बजे उड़िया चैनल देखते थे कि क्या राज्य की स्थिति है। आज उड़िया चैनल उनकी कमरे की टीवी में नहीं है। नवीन निवास की खबर है। डायरेक्ट telephoneconnection उनकी रूम पे नहीं है। आप सीधा बात करो, आप अकेले में, आप एक बार, आप, आप भी इतने बार नवीन निवास इन दोनों में जाते हो, आप एक बार नवीन जी को, आप पुराने मित्र भी उनके हो, आपको नवीन जी मैं थोड़ा आपके साथ आधा घंटा वन टू वन गपशप करूंगा, थोड़ा करके देखिए, कोशिश करिए।
आप मानते हैं कि वो he is in total control?
देखो मैं उस शब्द में, देखो मेरा भी एक तरीका है बातों को रखने के लिए, मैं उस विषय पे, मेरे राज्य किसी की जागीर नहीं है, मेरे राज्य की निर्णय को ऐसे कोई हड़प नहीं कर सकता है।
हम्म।
मैं
आप बार-बार आउटसोर्सिंग कहते हैं, जो 25 साल से इस, अ, राज्य में है, आप उनको आउट
क्या, किस, किस भूमिका में है, किस भूमिका में है? मेरे प्रदेश की जनता को नवीन बाबू जी अंडरस्टैंड करेंगे तो होगा नहीं ना, या उनकी जो एक, आ, मैकेनिज्म है, आउटसोर्स मैकेनिज्म है, जिसको फिर आप कहोगे कि ऐसे क्यों कहते हो, आउटसोर्स मैकेनिज्म है जो Odisha की आत्मा को नहीं पहचानते हैं, उड़िया स्पंदन को नहीं समझ पाते हैं, वो लोग कोशिश किए, लेकिन इस बार लोग रिएक्ट कर रहे हैं, लोग उल्टा ही जा रहा है।
जो ऑपोजिशन लीडर्स हैं वो, अ, संकेत इस पर कर रहे हैं कि, अ, एक तो, अ, टाइट, अ, निट पार्टी है आपकी, लेकिन बहुत, अ, डिसीजंस टॉप से आती हैं और उसके बाद जो लोअर लेवल को छोड़िए, even chief ministers have no say in the matter कि वो कहाँ पे होंगे, स्टेट में होंगे या सेंटर में होंगे।
देखिए क्या है प्रॉब्लम, क्या है बताऊं मैं, मेरे अब दूसरे जो हमारी विपक्ष की पार्टी है, एक पार्टी को हमने यहाँ असेसमेंट किया, आप इन्हें खुद 2 बार इंटरव्यू कर चुके हो नवीन निवास में वो आउटसोर्स कर्मचारी का, फिर एकदम आखिर के दिन में नेताजी ने खुद आगे कहा नहीं नहीं वो मेरा इन-, वारिस नहीं है। कुछ तो दुविधा है ना, क्योंकि उनकी पार्टी की बनावट और फंक्शनिंग ऐसे है।
सर, मैं आपके कॉन्स्टिट्यूएंसी पे आती हूँ। BJD ने बहुत ही स्ट्रांग नेता रखा, अ, अपने आपके खिलाफ, ऐसा क्यों किया उन्होंने? जो प्रणब प्रकाश दास हैं वो ऑर्गेनाइजेशन सेक्रेटरी हैं।
तो शायद आप गलत जगह पे प्रश्न पूछ रहे हो स्मिता जी, तो मैं कैसे उत्तर दूंगा? और मैं नहीं, मैं नहीं मानता हूं।
नहीं, मतलब कोई तो रीजन होगा ना।
देखिए सुनिए, मैं,
मैं बता देती हूँ। अच्छा, मैं बताती हूँ मेरा क्या मतलब कि किसी ना किसी तरह BJP का प्रोबेबल चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट को हराना है।
मैं, मैं तो लोकसभा ही लड़ रहा था ना, मैं तो लोकसभा ही लड़ रहा था।
I know, but फिर भी ये मेरा अंडरस्टैंडिंग है, मे बी इट्स not राइट।
देखिए, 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 जो, जो लोग, अ, आपराधिक मानसिकता के होते हैं ना, उनकी दिमाग चलता है कि प्रजातंत्र का गला हम, हम ही चला सकते हैं, हम ही, हम, हमारी ढंग से ही दुनिया चलने वाला है। ये अहंकार प्रजातंत्र में नहीं चलता है। और मैं कोई व्यक्ति को, जो व्यक्ति मेरे सामने लड़े, वो मैं उनको व्यक्तिगत रूप में मेरा कोई विषय नहीं है उनके साथ।
मुद्दा Odisha के गांव में पीने की पानी जाएगा कि नहीं जाएगा, 21वीं सदी में मेरे नौजवानों की स्वास्थ्य कैसे होगा।
पर संबलपुर में ये तो प्रॉब्लम नहीं है ना, इट इज पानी का, अ, मुद्दा तो है नहीं ना इतना।
मैं बताऊं आपको, Odisha का सबसे बड़ा डैम संबलपुर है।
हाँ, इसीलिए
मार्च महीने में डायरिया हो गया वहां। मैं आपको कह रहा हूं, ये लोग कह रहे हैं कि हमने परिक्रमा प्रकल्प बना दिया। काली पुरी में एक दुर्घटना हुई, जिला अस्पताल में कोई व्यवस्था नहीं था, अभी तक 5 लोगों की मौत हो गया है।
वो क्रैकर बर्स्ट जो हुआ था।
जिला अस्पताल में व्यवस्था ही नहीं था, अफरा तफरी मच गई। कोई शासन है क्या Odisha में? प्रचार से शासन नहीं होता है। बड़े लच्छेदार अंग्रेजी और हिंदी से प्रशासन नहीं चलता है स्मिता जी, जमीन पे काम उतरना होता है, जो मोदी जी ने किया है देश में।
ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଲା ତେବେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଓ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ଜମା ବି ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ।